चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन क्या बोलता है, a hollow cylinder of radius R, ठीक है, ये हॉलो सिलेंडर है जिसका रेडियस क्या है R, is open at both end, यहां से भी खुला हुआ है यहां से भी खुला हुआ है, and rest on a smooth horizontal plane, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पे रेस्ट है, ठीक है। Two sphere having weight W and W two, क्या है, दो स्पीयर है जिसका वेट क्या है डब्ल्यू वन और डब्ल्यू टू, और रेडियस क्या है आर वन और आर टू रिस्पेक्टिवली, ठीक है। इसका रेडियस आर वन और are to दिया है। Are place inside the cylinder as shown, the minimum weight W the cylinder in order that it will not tip over, ठीक है, it will not tip over. क्या बोल रहा है हमको, क्या है डब्ल्यू की वैल्यू चाहिए, ठीक है, मतलब ये सिलेंडर का कितना वेट होना चाहिए टोटल, ताकि ये स्पीयर, ये दोनों स्पीयर के कारण ये टिल्ट ना हो पाए, या तो इस साइड या तो इस साइड, ठीक है। अब इसके लिए क्या करेंगे, हम FREE BODY DIAGRAM बनाएंगे। तो FREE BODY DIAGRAM के लिए सबसे पहले क्या कर रहे हैं, हम इसको ऐसा ज्वाइन कर ले रहे हैं, ठीक है। मान लेते हैं यहां से देखिए ये हॉलो सिलेंडर है, ठीक है, ये हॉलो सिलेंडर में सिलेंडर के कारण यहाँ रिएक्शन नहीं आएगा, मगर ये सरफेस से अटैच है तो यहाँ पर एक रिएक्शन हो सकता है, इसलिए हम इसको आर थ्री मान रहे हैं, ठीक है। और इसी से हॉरिजॉन्टल है तो इसको मैं क्या मान रहा हूं, आर टू, और यहां से ये हॉरिजॉन्टल जा रहा है तो इस वाले को क्या मान रहा हूं मैं, आर वन, ठीक है। यहां से इतनी वैल्यू, यहां से यहां तक की वैल्यू जो है टोटल डिस्टेंस क्या मैंने मान लिया बी, और यहां से इतना हाइट को मैं क्या मान ले रहा हूं एच, ठीक है। अब, अब क्या करना है, अगर मान लेता हूं मैं स्पीयर कंसीडर कर रहा हूं, ठीक है, तो फर्स्ट क्या कंसीडर कर रहा हूं मैं, दो स्पीयर कंसीडर कर रहा हूं, ठीक है। अगर मैं दो स्पीयर कंसीडर करूं तो मुझे क्या मिल रहा है, एक आर वन, एक are to और एक आर थ्री, ठीक है। तो R one, R two, R three, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं, सबसे पहले क्या लगाऊंगा मैं, सिग्मा एफ एक्स, सिग्मा एफ एक्स से मुझे क्या मिल रहा है, R one is equals to R two. क्या मिल रहा है, R one is equals to R two, ठीक है। और अगर मैं बी की वैल्यू निकालूं, ठीक है, बी की अगर वैल्यू चाहिए तो बी की वैल्यू कैसे निकाल सकता हूं, टोटल कितना है, टू आर है, टू आर माइनस क्या करना है, ये पोर्शन और ये पोर्शन, इसका क्या है, ये तो रेडियस है are to और ये आर वन है, minus R one plus R two, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, ये बी की वैल्यू हो गई, ठीक है। मैं क्या करता हूं, मोमेंट लेता हूं, ठीक है। मोमेंट कहां ले रहा हूं मैं, बी पे ले रहा हूं। तो अगर मैं मोमेंट एट बी लेता हूं तो ये क्या आएगा, मैं इस पॉइंट पे हूं तो यहां पर थंब रखूंगा तो ये फोर्स, ये फोर्स और ये फोर्स, एक दो तीन, ये तीनों फोर्स लगेंगे क्या, नहीं लगने वाले, है ना। अगर मैं यहां मोमेंट लेता हूं तो क्या फोर्स मिलेगा मुझे, एक आर वन और एक डब्ल्यू वन। ये क्यों नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सिलेंडर का है, अभी मैं स्पीयर कंसिडर कर रहा हूं, ठीक है। तो अगर मैं इसका बनाऊं तो कैसे लिख सकता हूं, देखो यहां थंब रखा हूं और ये कैसे घूम रहा, एंटी क्लॉकवाइज, और ये कैसे घूम रहा, क्लॉकवाइज। तो क्या लिखूंगा, W one into total distance कितना हुआ, B is equals to R one into ये हाइट, तो क्या लिख सकता हूं, R one into H. R one की वैल्यू क्या मिली, R one is equals to W one into B upon H, ठीक है। इसका FreeBodyDiagram बनाना था मगर मैं डायरेक्ट इसी में कंसिडर कर दिया, तो अब मैं सीधा सिलेंडर का FreeBodyDiagram बना रहा हूं, ठीक है। सेकंड पोर्शन क्या सॉल्व करना है, FreeBodyDiagram for cylinder, ठीक है। तो अगर मान लेता हूं एक ऐसा सिलेंडर है, ठीक है, जिसका वेट W एक्ट कर रहा है कितने डिस्टेंस पे, R और R, ठीक है। ये पॉइंट कौन सा है, C पॉइंट है, और ये पॉइंट कौन सा है, D। अब अगर मैं देखूं स्पीयर में क्या कंसिडर किया मैंने, एरो इस साइड कंसिडर किया, तो सिलेंडर में क्या कंसिडर करूंगा, एरो इस साइड कंसिडर करूंगा, तो ये क्या होगा, आर वन। उसी तरीके से ये इधर कंसिडर होता तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये इस साइड जाएगा, तो इसको मैं क्या बोल रहा हूं, are to. मुझे आर वन को रिप्लेस करना है, ठीक है, तो इससे मदद से मैं आर वन का इक्वेशन चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, मैं मोमेंट ले सकता हूं सी पॉइंट पे, तो moment at C एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव, ठीक है। जब मैं एंटी क्लॉकवाइज यहां से पॉजिटिव ले रहा हूं तो क्या है, आर वन इंटू ये वाली हाइट। अब इस हाइट की अगर मैं बात करूं तो ये हाइट कितना है टोटल, यहां से लेके यहां तक का हाइट पूछ रहा है, ठीक है, क्योंकि रिएक्शन यहां लग रहा है। तो ये क्या है, यहां से यहां तक का हाइट कितना था, एच प्लस ये रेडियस कितना, आर टू। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, एच प्लस आर टू, है ना। उसी तरीके से अगर मैं इसकी हाइट पूछूं तो क्या लिख सकता हूं, इसमें तो सीधा सिंपल are to ही आएगा। तो, तो अगर मैं मोमेंट लेता हूं सी पे तो मैं यहां पर थंब रखूंगा, ये कैसे घूम रहा, एंटी क्लॉकवाइज, ये कैसे घूम रहा क्लॉकवाइज, और ये कैसे घूम रहा क्लॉकवाइज। तो सीधा आर वन इंटू कितना है, एच प्लस आर टू, ठीक है, इज इक्वल्स टू, ये कैसे घूम रहा था क्लॉकवाइज, तो क्या लिखूंगा डब्ल्यू इंटू आर प्लस ये क्या है R two into R two, है ना। अब इसमें आर वन का इक्वेशन लिख लेता हूं मैं, R one is equals to W R plus, अब देखिए अब इससे क्या पता चला मुझे, R one is equals to R two, मतलब इसको भी मैं आर वन लिख सकता हूं, ठीक है। तो इसको मैं क्या लिख देता हूं, आर वन इंटू आर टू, तो इसमें फिर मल्टीप्लाई करना पड़ जाएगा एच इंटू आर टू। तो are to are to common है, R one R one common है, तो ये कट जाएगा, तो क्या बचेगा इसमें सीधा R one into H is equals to W into R, ठीक है। तो इसमें आर वन की वैल्यू कितनी आएगी, W into R upon H. ये इक्वेशन वन हो गया, ये इक्वेशन टू हो गया। अब on solving equation one and equation two हमको क्या मिलेगा, ये आर वन आर वन कॉमन है, है ना, तो मैं क्या लिख सकता हूं, W one into B upon H is equals to W R upon H, है ना। एच एच कट गया, मुझे क्या बोला था, डब्ल्यू की वैल्यू चाहिए, तो मैं सीधा क्या लिखूंगा, डब्ल्यू इज इक्वल्स टू क्या लिखूंगा, W one into B upon R, ठीक है। अगर मैं बी की वैल्यू एक्सपेंड करूं तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, बी B is equals to two R minus R one minus R two लिख सकता हूं इसको, ठीक है। तो इस इक्वेशन पे मैं क्या कर रहा हूं, W is equals to इस पोर्शन को एज इट इज यहां पर डाल दे रहा हूं। तो क्या लिखूंगा, W one into two times of R minus small r one minus small r two upon R. Thank you.